किसी विद्यार्थी ने हमसे पूछा बेसिक क्लास में कि सर भारत में समाजवाद की क्या आवश्यकता, क्या जरूरी था समाजवाद भारत में, किस कॉन्टेक्स्ट में समाजवाद भारत में जरूरी है? तो समाजवाद में बस हम इतना जानते हैं, अगर मोटा मोटी जाने तो हमको पता है कि समाजवाद का मतलब संसाधनों पे राज्य का नियंत्रण है। उसी सरकार या उसी देश की संरचना को समाजवादी संरचना कहते हैं जिस देश में वहां का शासन प्रणाली वहां के संसाधनों पे खुद नियंत्रण रखता है। तो जो नियंत्रित आधारित व्यवस्था है उसको समाजवादी संरचना कहते हैं। नहीं, किसका नियंत्रण? सरकार का संसाधनों पर। तो इससे क्या भारतीय कॉन्टेक्स्ट समझ में आता है? संसाधनों पर राज्य के नियंत्रण से समझ में आता है। जिस देश में गरीबी और अमीरी की बहुत ज्यादा विषमता हो, जिस देश में जाति व्यवस्था को लेकर ऊंच नीच का भाव हो, छुआछूत का भाव हो, जिस देश में जेंडर डिस्क्रिमिनेशन मतलब लैंगिक विभेद का भाव हो, उस देश में बिना राज्य के हस्तक्षेप के इनके साथ न्याय नहीं किया जा सकता। तो ऐसे वर्गों का जो समाज में किसी कारण से पिछड़ गए, उनको सही में न्याय दिलाने के लिए यह जरूरी था कि संसाधनों में राज्य का क्या होना चाहिए, हस्तक्षेप होना चाहिए। और हम किसके माध्यम से कर सकते थे? संविधान के माध्यम से। और हमने किया भी नहीं। तो संविधान ने तो हमेशा हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति किया, हमारे समस्याओं का क्या किया, निराकरण किया, हमें अधिकार दिलवाया, मानवाधिकार, मौलिक अधिकार, नहीं, सामाजिक अधिकार दिलवाया हमें, नहीं, आर्थिक विषमता को भी दूर करने का प्रयास किया प्रस्तावना में ही। हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की बात की है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का मतलब होता है, सामाजिक न्याय का मतलब ऊंच नीच, बड़ छोट, स्त्री पुरुष, इसको न्याय संगत बनाना। राजनीतिक न्याय का मतलब होता है कि राजनीति में, सत्ता में हर वर्ग की उत्तरदायित्व, अकाउंटेबिलिटी सुनिश्चित करवाना। नहीं।
आर्थिक न्याय का मतलब होता है अमीरी गरीबी की विषमता को, गैप को क्या करना, कम करना। इसी संविधान में ना, जिस संविधान की शुरुआती जो प्रस्तावना से जो शुरुआत माना जाता है, उस प्रस्तावना में आपके पास आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक न्याय की क्या है बात की गई। और सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय में सबसे बड़ी बात है, इसमें जातिगत संरचना की बात नहीं है। आर्थिक न्याय का मतलब क्या है? अमीरी गरीबी कोई जात देख के तो आती नहीं है। सामाजिक न्याय का मतलब क्या है कि सामाजिक न्याय में अगर ऊंच नीच का कोई संकल्पना है तो उसको क्या किया जाए, ठीक किया जाए, भले वो उसमें कुछ जाति व्यवस्था आती होगी, लेकिन आर्थिक न्याय में तो जाति व्यवस्था नहीं आ रही है ना। तो इसका मतलब है कि इस संविधान ने हर जाति, हर समुदाय, हर जेंडर का क्या रखा, ख्याल रखा। नहीं तो ग्रंथ तो वही उल्लेखनीय होना चाहिए जो समाज में हर वर्गों का क्या रखता है, ख्याल रखता है। शुरू से लेके अभी तक जितने भी ग्रंथ पढ़ेंगे उसमें संविधान इंक्लूड करके कोई ग्रंथ ऐसा नहीं है जो समाज में विभेद और विषमता की बात करता, लेकिन उसको अपने अपने देखने के अपने अपने तरीके हो सकते। वाराहमिहिर जैसे गणितज्ञों के बारे में भी कहा जाता है कि उन्होंने कहा कि जो ब्राह्मण है उनको पांच कमरे का घर देना चाहिए, जो क्षत्रिय है उसको चार कमरे का देना चाहिए, जो वैश्य है उन्हें तीन कमरों का देना चाहिए और जो शूद्र है उसे दो कमरों का देना चाहिए। और इस पे हम वराहमिहिर के इस संरचना पे सवाल खड़ा करते हैं। लेकिन वराहमिहिर को जो देखने वाले लोग हैं, जो व्याख्या करने वाली जो दृष्टिकोण है, वो किसी ना किसी पूर्वाग्रह की क्या है। हम हर चीज को चूंकि जातिगत एंगल से देखते हैं, इस कारण से हर जगह आपको ये विभेद दिख जाएगा। जहां विभेद है उसको विभेद कहिए, जो व्यवस्था है, जो राज व्यवस्था है उसको विभेद मत कहिए। क्योंकि आज भी हमारी राज व्यवस्था में प्रधानमंत्री के लिए एगो बहुत बड़का आवास बना होता है, राष्ट्रपति के लिए एगो बड़का आवास है, उसी के नीचे वाले जो आम सांसद हैं उनके आवास हैं, है ना, मुख्यमंत्री के आवास हैं। और मुख्यमंत्री के आवास और विधायक के आवास में अंतर होता है। मुख्यमंत्री का पूरा बंगला होता है तो एक विधायक का दो तीन कमरे का क्या होता है, फ्लैट होता है।
उसी प्रकार जब आप नौकरी लेते हैं और जब आप IAS बनते हैं तो आपको डीएम कोठी मिलता है। क्या मिलता है? डीएम कोठी, आवास मिलता है। मिलता है ना? इतना बड़ा, बड़ी दूर में रहता है। लेकिन जब आप उसी डिपार्टमेंट में एक चपरासी के पद पे चयनित होते हैं तो क्या वही कलेक्टर साहब आपको अपना आवास दे देते हैं? उस चपरासी के पास पाँच बच्चे हों या छह बच्चे, कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको दो ही रूम का क्या मिलेगा? कमरा मिलेगा। और पाँच रूम का कमरा जो शासन प्रणाली में लोग वो अपर लेवल पे है उनको मिलेगा। क्या आज इसको आप विभेद के रूप में देखते हैं? क्या जो आवास एक कलेक्टर को मिलता है, क्या वही आवास सरकार के तौर पे क्या एक फोर्थ ग्रेड ग्रेड कर्मचारी के लिए भी अलॉट होता है? आप बता सकते हैं क्या? तो देखने का रा, वो राज्य व्यवस्था है और देखने का अपना अपना तरीका है। आप गलत तरीके से अगर किसी चीज को देखेंगे और व्याख्या करेंगे तो समाज में कभी भी आप समानता नहीं ला पाएँगे। तब तो आपको हर जगह विभेद देखना होगा। फलना बाबू चलते हैं तो उनके साथ चार गो सिपाही चलता है, हमारा साथ काहे नहीं चलता? उनके साथ चलाना पड़ेगा, उनको वो व्यवस्था देना पड़ेगा क्योंकि उनको पूरे जिले की जिम्मेदारी उनके ऊपर है। अब कहिएगा कलेक्टर के पास तो दुइये गो लड़का है और उसको इतना बड़ा घर दे दिए, और उन्हीं के चपरासी के पास है ना पांच गो लड़का है, उनको दुइये रूम का फ्लैट दिए, ये अन्याय काहे हुआ कहेंगे ना। तो अब इसके आधार पे आज की पीढ़ियां लिखने वाले इस तरीके से लिख दे है ना कि कलेक्टर को आवास मिलना चाहिए, उसके चपरासी को दो कमरे का फ्लैट मिलना चाहिए, तो अब क्या कहिएगा कि फलना बाबू की किताब में विभेद की बातें की गई, तो आपके देखने का नजरिया गलत है। आप ठीक से चीजों की ना देख पाते हैं, ना पढ़ पाते हैं, ना समीक्षा ठीक से कर पाते हैं। ये संविधान में कर देना चाहिए था अंबेडकर साहब को कि जो आवास कलेक्टर को मिलेगा वही आवास उनके चपरासी को भी मिलेगा। गवर्नमेंट आवास देते देते ना है ना कोलैप्स हो जाती, हो जाती कि नहीं हो जाती? तो अब आपका तो भेदभाव को भी देखना है तो थोड़ा व्यवहारिक स्तर पे आके क्या कीजिए, देखिए ग्रेट ग्रेट मैथमेटिशियन पे सवाल खड़े करने शुरू कर देते हैं लोग, पता नहीं कौन सी भावनाओं में बह गए हैं। तो जो उसमें भाव है उसको वो आपको वो देखना था, आप कुछ और दिखा रहे हैं। शिक्षक हम हो आप हो, स्टूडेंट्स को किसी को पूर्वाग्रह का शिकार होने की आवश्यकता नहीं है। सबके पास अपनी बातों को रखने के तथ्य हैं और बड़ी मुनासिब तथ्य हैं और आज की व्यवस्था से कनेक्ट करके बताने के लिए तथ्य हैं, जिसको आप खारिज नहीं कर सकते, केवल थेथरोलॉजी कर सकते हैं। कर सकते हैं खारिज, थेथरोलॉजी के अलावा खारिज कर सकते हैं क्या?
तो हमारा देश में चाहे कोई व्यवस्था हो, कोई भी ग्रंथ हो, चाहे संविधान तक आ जाइए, किसी में कोई बात भेदभाव नहीं। और न्याय में, न्याय की बात हर जगह की गई है। कोई ग्रंथ अन्याय की बात कर सकता है क्या? हाँ, बस दिक्कत हो गई कि चलाने वाले कौन लोग थे। चलाने वाले लोग ही किसी पूर्वाग्रह के शिकार हो गए तो हम क्या करें? उधर चाहे कोई वर्ग हो गया हो, अच्छा इधर सत्ता में रहने वाला कोई वर्ग हो जाए। सत्ता में आने वाला व्यक्ति उस व्यवस्था को कैसे संचालित करता है उस पर बात डिपेंड करती है। नहीं, सत्ता में ब्राह्मण थे, ब्राह्मण ही अगर पूर्वाग्रह के शिकार हो गए और उन्होंने समाज में कुछ ऊंच नीच कर दिया तो धर्म धर्म ग्रंथ नहीं कह रहा था, उन्होंने धर्म ग्रंथ को आधार बना के धर्म ग्रंथ को बदनाम करने का भी प्रयास किया। नहीं, संविधान को आधार बना के अगर भेदभाव को बढ़ावा दीजिएगा तो उससे क्या बदनाम होगा? संविधान बदनाम। तो उसमें उस उन लोगों को ढूंढिए जिन लोगों ने अपने सेल्फ स्वार्थ के लिए चीजों को बिगाड़ने का क्या किया, प्रयास किया। उसमें संविधान की क्या गलती है? बेचारे अंबेडकर भी कह के गए कि संविधान अच्छी है या बुरी, सत्ता में आने वाले लोग कैसे हैं उस पर क्या करेगा, डिपेंड करेगा। कोई ग्रंथ अच्छी है या बुरी, ये उस पर डिपेंड कर, करेगा कि वो व्यक्ति व्याख्या उसको किस तरीके से कर रहा है। वो खुद व्याख्या करने वाला पूर्वाग्रह का शिकार है तो व्याख्या किस रूप में करेगा, आप समझ सकते नहीं। और 90% लोग पूर्वाग्रह के ही शिकार रहे हैं भैया, कोई धर्म का, कोई जाति का, कोई कुछ, कोई। अब उसमें क्या किया जाए? इसलिए तथ्यों के साथ बातों को रखना क्या है, उचित है। दिमाग को जितनी सकारात्मक और पॉजिटिव ऊर्जा देंगे उतना ही क्या रहेगा, बढ़िया रहेगा। तो जिस संविधान के माताहत भले हम समाजवाद शब्द का प्रयोग उन्नीस सौ छिहत्तर में किए, लेकिन भाग चार में समाजवादी संरचना का संकल्पना सन्निहित था कि नहीं था? सन्निहित तो था। और बिना राज्य के हस्तक्षेप किए क्या हम इस इतने बड़ी विविधतापूर्ण देश में हम सामाजिक न्याय ला, ला पाते? बिना राज्य हस्तक्षेप किए सामाजिक न्याय की बात कर पाता? राजनीतिक न्याय की बात कर पाता? आर्थिक न्याय कर पाता क्या? तो सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, राजनीतिक न्याय स्थापित किया जाए, इसलिए समाजवादी संकल्पना या पे चलना क्या था, जरूरी था। तो भारत का जो कंटेक्स्ट था समाजवाद का वो यही था। क्यों भारत में समाजवाद जरूरी था? क्योंकि भेदभाव हमारे समाज में बहुत था और बिना हस्तक्षेप किए इस भेदभाव को कम करना मुश्किल था, है कि नहीं? तो ये सब संविधान उस जगह पे तो बिल्कुल फिट है,